हाय, मेरा नाम है नितिन चौहान और हम देख रहे हैं TradingTigers। आज हम सीखेंगे कि NSE की वेबसाइट पे जाकर option chain पढ़कर हम कैसे ऑप्शंस की ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप N S E India dot com पे जाएंगे, ये NSE की नई वेबसाइट है, और मार्केट डेटा पे जाएंगे। मार्केट डाटा आप जैसे क्लिक करेंगे तो आपको equity, currency, interest rate, commodities का ऑप्शन दिखेंगे। तो हम इक्विटी स्टॉक्स पर क्लिक करेंगे तो जो यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि जो आपके इंडाइसिस ऑप्शंस हैं उनमें से आप किसके डाटा देखना चाहते हैं। आप nifty का डाटा देखना चाहते हैं, आप फिन nifty का देखना, देख, देखना चाहते हैं कि आप banknifty का डाटा देखना चाहते हैं। यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप किसी, अ, स्टॉक्स के ऑप्शंस देखना चाहते हैं तो कोई भी स्टॉक्स के ऑप्शन जिसके भी लिस्टेड हैं सब यहाँ पर दिए हुए हैं, लेकिन फ़िलहाल हम जो डाटा देखेंगे वो nifty का डाटा देखेंगे। यहाँ से आप एक्सपायरी देख सकते हैं, आप मंथली एक्सपायरी चूज़ कर सकते हैं, आप वीकली एक्सपायरी चूज़ कर सकते हैं, आप नेक्स्ट मंथ चूज़ कर सकते हैं, पर हम करंट एक्सपायरी का डाटा देखेंगे। यहाँ से अगर आप किसी पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस का डाटा देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से भी चूज़ कर सकते हैं। तो हम सबसे पहले जानेंगे कि at the money, out of the money options किसे कहते हैं। तो हमने ये देखा कि जो अंडरलाइंग एसेट है, जो अंडरलाइंग इंडेक्स है जिसकी हम बात कर रहे हैं, जिसका हम डाटा देख रहे हैं, वो है nifty, और nifty इस टाइम 18,200 पर है। तो 18,200 के आसपास के जो स्ट्राइक होंगे, जैसे कि 18,200 का हम देख रहे हैं, तो ये होगा एट द मनी ऑप्शन। इससे दूर जितने भी ऑप्शंस होंगे, तो पहले मैं बता दूं कि जो बाईं तरफ जितना भी डाटा दिया गया है वो कॉल ऑप्शंस का दिया गया है, और दाईं तरफ जितना भी डाटा दिया गया है वो पुट ऑप्शंस का दिया गया है। तो हम 18,200 का जो डाटा है वो कॉल और पुट का दोनों का डाटा हम लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो कॉल में 18,200 से जितने भी नीचे के ऑप्शंस होंगे उनको बोलेंगे इन द मनी ऑप्शन, और 18,202 से ऊपर वाले जितने ऑप्शंस होंगे पुट में उनको बोलेंगे हम in the money put option, जो कि एक अलग रंग डार्क ग्रे से भी दिखाया गया है। 18,200 से जितने ऑप्शंस ऊपर हैं कॉल में उन्हें बने-, बोलेंगे आउट ऑफ द मनी, और पुट में इससे उल्टा 18,200 से जितने भी नीचे के ऑप्शंस हैं, 202 से नीचे के जितने भी ऑप्शंस हैं उनको बोलेंगे out of the money option.
अगर हम और नीचे जाएं तो इसको deep out of the money भी बोलते हैं दोनों तरफ, और deep in the money option भी बोला जाता है। अब सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है इस option chain का वो है OI। OI total contracts दिखाता है ओपन जितने इस मार्केट में है, और ये बदलता रहता है डिपेंडिंग ऑन कि मार्केट का मूवमेंट कैसा है, जो ट्रेडर है वो क्या सोच रहा है मार्केट में कि मार्केट ऊपर जाएगा कि नीचे जाएगा। तो हम ये जान चुके हैं अपने पहले एपिसोड से कि कॉल्स हम तब खरीदते हैं जब हमें ये पता हो कि मार्केट ऊपर जाने वाला है, पुट्स हम तब खरीदते हैं जब मार्केट नीचे जाने वाला होता है। और इससे अपोजिट कॉल सेलर कब कॉल बेचता है? जब उसे लगता है कि मार्केट नीचे जाने वाला है, और पुट सेलर कब पुट बेचता है? जब उसे लगता है कि मार्केट ऊपर जाने वाला है। लेकिन जो option chain है हम हमेशा सेलर के पर्सपेक्टिव से देखते हैं, सेलर की आंखों से हम लोग option chain देखते हैं। उसका कारण ये है कि जितने भी बड़े बिजनेस हाउसेज हैं जो कि अपना पैसा स्टॉक मार्केट में लगाते हैं वो ज़्यादातर ऑप्शन सेलर होते हैं। ऐसा माना गया है कि सेलिंग में पैसा आसानी से कमाया जा सकता है, लेकिन हमने पहले ही जान लिया है कि सेलिंग में बाइंग की अपेक्षा बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए। इसीलिए जितने भी रिटेल निवेशक हैं, जितने भी रिटेल ट्रेडर हैं, वो सब ज़्यादातर ऑप्शन बाइंग ही करते हैं। माना गया है कि ज़्यादातर रिटेल जो कस्टमर होते हैं दे लूज मनी, वो पैसा लूज करते हैं, और जितने भी बड़े बिजनेस हाउस हैं वो पैसा कमाते हैं। इसीलिए जो ओआई बिल्डअप हम लोग देखते हैं over a period of time, वो हम सेलर के पर्सपेक्टिव से ही देखते हैं। तो इसी से हम सपोर्ट और रेजिस्टेंस भी डिटरमाइन कर सकते हैं इसी डाटा से। तो आप देखेंगे कि 18,200 का जो कॉल्स का डाटा है वो सबसे ज़्यादा 18,500 पे है और 18,400 पे है। तो 18,400 पहला रेजिस्टेंस होगा, 18,500 मार्केट के लिए दूसरा रेजिस्टेंस होगा। इसी तरह हम पुट में देखेंगे तो सबसे ज़्यादा जो ओआई बिल्डअप है वो है, आप देखेंगे 18,000 और 18,100 पर। तो 18,100 पहला रेजिस्टेंस होता है और 18,000 फिर दूसरा रेजिस्टेंस, मेजर जो रेजिस्टेंस है वो है 18,000।
तो जितने भी सेलर्स हैं वो ये डिटरमाइन कर रहे हैं इस डाटा से कि जो मार्केट है अट्ठा, कहीं अट्ठारह हज़ार और अट्ठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास रहने वाला है। हमारी जो पर्टिकुलर एक्सपायरी 10 नवंबर की होने वाली है। तो मार्केट तो कहीं भी जा सकता है, ये अनुमान है सेलर्स का कि बहुत चांसेस हैं कि जो मार्केट है 18,000 और 18,500 के बीच में रहे। ठीक है, चेंज इन ओआई उस पर्टिकुलर दिन में आपके कितने कॉन्ट्रैक्ट चेंजेस हुए हैं, माइनस में तो अगर डाटा है तो कम हुए हैं, प्लस में डाटा है तो उस पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस के लिए ओआई बढ़ा है। Volume total number of contracts traded दिखाता है। आईवी इज इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी जिसकी हम बाद में बात करेंगे। अभी ये समझ लेते हैं कि जितना out of the money option होगा कॉल्स और पुट के लिए उतना आईवी बढ़ेगा। लास्ट ट्रेडिंग ट्रेडेड प्राइस, जो भी लास्ट ट्रेडेड प्राइस है वो यहाँ पर दिखाएंगे, और वो हर स्ट्राइक प्राइस के लिए नहीं दिखाएंगे क्योंकि हर ऑप्शन हर रोज ट्रेड नहीं होता। ज़्यादातर जो लिक्विडिटी आपको मिलेगी वो एट द मनी पर मिलेगी। जैसे ही आप बहुत ज़्यादा इन द मनी या बहुत ज़्यादा आउट ऑफ मनी जाएंगे तो लिक्विडिटी कम होती रहेगी। इसी तरह आस्क और बिड क्वांटिटी, आस्क और बिड प्राइस भी दिया होगा। तो आस्क प्राइस वो प्राइस होता है जो सेलर अपने कॉन्ट्रैक्ट के लिए मांगता है। तो जब आप बाइंग करने जाते हैं तो आप आस्क प्राइस दे, देखते हैं, और जब सेल करने आप जाते हैं तो आप बिड प्राइस देखते हैं। तो ये हुई हमारी option chain, जिससे हम डिटरमाइन करते हैं कि मार्केट का मूवमेंट किस तरफ होने वाला है। टोटल ओआई बिल्डअप भी हमें दर्शाता है कि इस हफ्ते की या इस महीने की जो एक्सपायरी होगी उसमें हम मार्केट को क्या चाहते हैं कि ऊपर जाए कि नीचे जाए। तो आप देखेंगे कि जो बिल्डअप कॉल्स की तरफ है वो पुट्स से बहुत ज़्यादा है। तो मार्केट जहां पर है वहां से जितने ट्रेडर हैं वो देख रहे हैं कि मार्केट नीचे जा सकता है बनस्पत कि वो ऊपर जाए। तो देखेंगे, इसीलिए हम यहाँ पर देख रहे हैं कि कॉल का जो ओआई है वो पुट्स के ओआई से बहुत ज़्यादा है। तो ये थी option chain. अगर आपको कुछ सवाल या जवाब हैं जिसका आप, अम, हल ढूंढ रहे हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में उसे पोस्ट करें और हम उसका हल उत्तर देने की कोशिश करेंगे। Thank you. Subscribe our channel, hit the like button.